हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है संडे और संडे को होता है वीकली रिवीजन। तो चलिए आज वीकली रिवीजन कर लेते हैं। 29 जुलाई से 4 अगस्त तक के जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बन सकते हैं उनका हम लोग रिवीजन करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के टॉप 30 एमसीक्यूज होंगे और रूल वही पुराना है, आपको एंड में अपना स्कोर बताना है और स्कोर काउंट करते चलना है, साथ साथ में आप आंसर भी करते चलोगे। तो बहुत ही शानदार रिवीजन होने वाला है, डिटेल के साथ होगा, स्टैटिक gk भी मैं बताऊंगा आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए mjt ऐप पर आपको इसको क्विज भी मिलेगी, तो क्विज के लिए भी आप परेशान मत हुआ कीजिए, क्विज आपको मिलेगी, लेकिन क्विज में डिटेल नहीं होती है, डिटेल यहाँ पर होती है। पीडीएफ जो है ये भी आपको प्रोवाइड की जाएगी फ्री में mjt ऐप पर ही, ठीक है। तो mjt ऐप डाउनलोड करके रखो। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन का आंसर भी करते चलना साथ साथ में। पहला क्वेश्चन है, विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया गया? तो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे कब मनाया गया बताइए कमेंट करके फटाफट से। कब मनाया जाता है वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे? तो ये मनाया जाता है दोस्तों 28 जुलाई को। तो इस बार भी 28 जुलाई को मनाया गया। हेपेटाइटिस रोग के प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम इंपॉर्टेंट है। देखिए जब थीम छोटी होती है ना तो इंपॉर्टेंट होती है, वो आराम से ऑप्शन में फिट हो जाती है और उसको कंफ्यूज किया जा सकता है। तो इट्स टाइम टू एक्ट ये है इस बार की थीम, याद रखना इंपॉर्टेंट थीम है। दोस्तों नोबेल प्राइज विजेता थे वैज्ञानिक डॉक्टर बारूक ब्लमबर्ग, इनकी जयंती के उपलक्ष्य मनाया जाता है। इन्होंने ही हेपेटाइटिस बी की खोज की थी। अभी देखो आप रेलवे के एग्जाम की तैयारी कर रहे होगे तो उसमें साइंस के क्वेश्चंस आते हैं, तो साइंस में एक बड़ा क्वेश्चन का पोर्शन ये रहता है कि विभिन्न प्रकार के टीके, उनके खोजकर्ता, विभिन्न प्रकार के रोग और उनके संबंधित जो वैज्ञानिक हैं उनके नाम। आप प्रैक्टिस सेट वगैरह लगाते होगे तो मिलते होंगे क्वेश्चन। तो उसी में डॉक्टर बारूक ब्लमबर्ग का नाम भी पूछा जा सकता है, एडवर्ड जेनर पूछा जा सकता है, रॉबर्ट कोच पूछा जा सकता है। एक काम करो, आप एक पेज लो और उस पेज में ऐसे ही जो विभिन्न प्रकार के टीके, जैसे पोलियो हुआ, टीबी हुआ, चेचक हुआ, ठीक है, इन सब के जो खोजकर्ता हैं, किसने किसने खोज की थी, उनके नाम लिख डालो, ठीक है, आपका एक नंबर बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हेपेटाइटिस बी दिवस फिर जान गए आप 28 जुलाई। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कहाँ के मंडेला विरासत स्थलों को यूनेस्को विरासत का दर्जा दिया गया है? तो मंडेला विरासत स्थलों को यूनेस्को विरासत स्थल का दर्जा दिया गया है, बताइएगा कहाँ का। यूनेस्को से याद रखना, इस बार यूनेस्को की हेरिटेज साइट के लिए समिति जो होती है विश्व धरोहर समिति, उसका छियालीसवां संस्करण था और ये छियालीसवां संस्करण कहाँ पर आयोजित हुआ ये पूछा जा सकता है आपसे। इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ है और यहाँ से कई सारे क्वेश्चन बनेंगे आपके, ठीक है। क्यों बनेंगे? क्योंकि पहली बार एक तो भारत ने मेजबानी की छियालीसवें यूनेस्को विश्व धरोहर समिति की, दूसरी बात ये कि इस बार चौबीस चौबीस ऐसे नए वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है ये शामिल किए गए हैं। इनमें से एक भारत का भी है, आप कमेंट करके बताओ कौन सा वाला है, ठीक है ना। भारत का कौन सा इस बार तैंतालीसवां नंबर का था, तो कौन सा था वो जिसको शामिल किया गया वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में, कमेंट करके बताओ। अभी मैं आपको सब आंसर बताऊंगा ही। यूनेस्को को के विरासत का दर्जा अभी दक्षिण अफ्रीका में स्थित मंडेला विरासत स्थलों को मिला हुआ है। नेल्सन मंडेला की याद में मिला है। नेल्सन मंडेला को आप जानते हो, ये दक्षिण अफ्रीका के पहले लोकतांत्रिक राष्ट्रपति थे। सत्ताईस साल इन्होंने जेल में गुजारी, उसके बाद से फिर ये जाकर के वहाँ पर ब्लैक को उनका लोकतांत्रिक अधिकार दिलाने में ये कामयाब हुए। तो इनके संबंधित जो भी विरासत स्थल है उनको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला है, ठीक है ना। भारत में अब तैंतालीस यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल हो चुके हैं। तैंतालीसवां है चराईदेव मैदान असम का, जो इस बार जुड़ा है। टोटल चौबीस इस बार जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। इस बार टोटल चौबीस ऐसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट जुड़े हैं। अगला, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के लिए पहला मेडल किसने जीता? इस वीक का करंट अफेयर इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इस वीक शुरू हुआ है पेरिस ओलंपिक। तो चलिए बताइए, पेरिस ओलंपिक जब शुरू हुआ है हुआ है है ना, तो मेडल्स भी आने शुरू हुए हैं। तीन मेडल अभी तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक भारत के आ चुके हैं और तीन के तीन ब्रॉन्ज मेडल हैं। आने वाले दिनों में और आएंगे, है ना। तो चलिए बताइए, पहला मेडल किसने जीता है पेरिस ओलंपिक में भारत के लिए? किसने जीता है? इसको जीता है मनु भाकर ने। मनु भाकर ने दोस्तों पहला भी जीता और दूसरा भी जीता। ये दो ब्रॉन्ज जीत चुकी हैं, ठीक है ना, दो दो ब्रॉन्ज जीती हुई हैं। और देखिए पहला वाला तो इन्होंने टेन मीटर एयर पिस्टल में जीता हुआ है सिंगल्स में, ठीक है, विमेन सिंगल की कैटेगरी में। दूसरा वाला इन्होंने मिक्स डबल्स में जीता हुआ है, ठीक है। तो दो ब्रॉन्ज आ गए हैं और एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली ये पहली भारतीय हैं, ठीक है, महिला पुरुष मिला करके पहली भारतीय, इकलौती भारतीय जो दो मेडल जीती। दो क्या तीन भी जीत जाती, तीसरे वाले में ये मात्र कुछ पॉइंट से रह गई और चौथे पोजीशन पर रही। सोचिए पूरी दुनिया में चौथे स्थान पर रही तो थोड़ा सा चूक गई, वरना तीन मेडल इनके हो जाते और ये तो ऐतिहासिक रिकॉर्ड हो जाता। फिलहाल ten metre air pistol event में दो सौ इक्कीस दशमलव सात स्कोर के साथ ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता है और भारत के लिए पहला मेडल था ये। दूसरा मेडल इन्होंने सरबजोत सिंह के साथ मिलकर मिक्स डबल्स में जीता हुआ है, ठीक है ना। तो ये दोनों बात याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजभाषा गौरव सम्मान श्रेणी वन में पहला पुरस्कार किसने जीता है? 2023-24 के लिए राजभाषा गौरव सम्मान कैटेगरी वन किसने जीता है?
बताइए जल्दी से, किसने जीता हुआ है? इसको जीता है दोस्तों एचपीसीएल विशाखा ने। एचपीसीएल विशाखा ने अभी हाल ही में राजभाषा गौरव सम्मान दिया गया, विभिन्न प्रकार के पीएसयूज को दिया गया और इसमें एचपीसीएल विशाखा रिफाइनरी को श्रेणी वन में प्रथम स्थान मिला, दूसरा स्थान एनटीपीसी सिम्हाद्री को मिला। कैटेगरी टू में प्रथम स्थान गेल को मिला है, gas authority of India limited, और दूसरा स्थान HPCL Hindustan petroleum corporation limited Visakha को मिला है। अगला, अंतर्राष्ट्रीय संगठन एशियाई आपदा तैयारी केंद्र, इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया है? एशियाई आपदा तैयारी केंद्र, इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया है बताइए। तो इस बार अध्यक्षता सौंपी गई है दोस्तों भारत को। भारत 2024-25 के लिए अध्यक्ष होगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए India takes over the chair of disaster risk reduction organisation ADPC. Okay, तो भारत इस बार के लिए 2024 के लिए एशिया और पैसिफिक रीजन में आपदा जोखिम को कम करने का काम करेगा अध्यक्षता के रूप में। इस संगठन में Bharat, Bangladesh, Cambodia, China, Nepal, Pakistan, Philippines, Sri Lanka और थाईलैंड जैसे देश शामिल हैं। अब तक चाइना था और अभी भारत को बना दिया गया। अगला, जुलाई 2024 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने कितने राज्यों के नए राज्यपाल नियुक्त किए? देखिए, इस वीक का करंट अफेयर दो बातों से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं आपको हर वीक के करंट अफेयर में बताता हूं कि इस सप्ताह में क्या सबसे बड़ी प्रमुख चीज़ें रहीं। तो जो लोग तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए ये बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि इस वीक में आपको किस किस टॉपिक पर ज़्यादा फोकस करना है। जैसे पिछले सप्ताह मैंने आपको बताया था कि बजट सत्र, क्योंकि बजट लॉन्च हुआ था तो बजट को अच्छे से तैयार कर लो। इस बार मैं आपको बता रहा हूँ कि ओलंपिक अच्छे से तैयार कर लो। इसके अलावा आप ये राज्यों के जो राज्यपाल चेंज हुए हैं इनको अच्छे से तैयार कर लो। ठीक है, तो दो पॉइंट अच्छे से तैयार कर लो इस हफ्ते का। अभी दस राज्यों के राज्यपाल चेंज हुए हैं, एक्चुअली नौ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश था, यूटी था, तो इनके राज्यपाल चेंज हुए हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने इन्हें अपॉइंट किया है। ओके, तो यहाँ पर इनकी लिस्ट है नामों का, इनको आप देख लीजिए। और राज्यपाल और मुख्यमंत्रियों पर वीडियो मैंने आपसे कहा था देने को, आज दिन में हो सकता है आपके पास मिल जाए। ठीक है, काम हो चुका है लगभग लगभग, थोड़ा सा बाकी है, आज आपको वीडियो मिल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए लिस्ट किन किन राज्यों के राज्यपाल चेंज हुए हैं। ये तो नौ राज्य हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी भी है जहाँ के उपराज्यपाल होते हैं। तो झारखंड के राज्यपाल बन गए हैं संतोष कुमार गंगवार। इसके अलावा छत्तीसगढ़ के राज्यपाल रमन डेका बन गए हैं। मेघालय के नए राज्यपाल सी एच विजय शंकर बन गए हैं। महाराष्ट्र के राज्यपाल बन गए हैं सीपी राधाकृष्णन। सीपी राधाकृष्णन अभी तक झारखंड के थे, अब ये महाराष्ट्र के हो गए हैं। महाराष्ट्र में रमेश बैस जी की जगह पर आए हैं। पंजाब और चंडीगढ़ के राज्यपाल और प्रशासक गुलाब चंद्र कटारिया बन गए हैं। अब तक ये असम में थे, अब यहाँ आ गए हैं। असम और मणिपुर में राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य को बनाया गया है। वहीं सिक्किम के राज्यपाल बन गए हैं ओम प्रकाश माथुर।
तेलंगाना के नए राज्यपाल जिष्णुदेव वर्मा हैं और राज्य राजस्थान के राज्यपाल होंगे हरिभाऊ किशन राव बांगड़े। पुडुचेरी के उपराज्यपाल के कैलाश नाथ नियुक्त किए गए हैं। क्लियर? चलिए, तो ये इंग्लिश में भी नेम लिस्ट है, इंग्लिश वाले स्टूडेंट स्क्रीनशॉट ले लें। अगला, महिला एशिया कप 2024 का खिताब किस देश ने जीता है? तो विमेंस एशिया कप का खिताब इस बार जीत लिया है दोस्तों किसने? भारत ने नहीं, श्रीलंका ने जीता है। श्रीलंका ने भारतीय टीम को हरा करके विमेंस एशिया कप जीत लिया और पहली बार जीता है, पहली बार। अभी तक देखिए नौ संस्करण हुए हैं, ये नौवां संस्करण था, नौ संस्करण हुए हैं और इस नौ बार में सात बार भारत ने जीता था, सात बार भारत जीता था, एक बार बांग्लादेश जीता था और अब एक बार जीत लिया है किसने? श्रीलंका ने। तो टोटल नौ संस्करण अभी तक हो चुके हैं विमेंस एशिया कप के। श्रीलंका की विमेन टीम ने जीत लिया है। इस बार ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट में था और यहाँ पर महिला एशिया कप का खिताब इसने जीता है। आयोजन भी श्रीलंका में ही किया गया था। अगला, नीति आयोग की नौवीं गवर्निंग काउंसिल बैठक की थीम क्या रखी गई? ये भी इंपॉर्टेंट था, ये भी इस हफ्ते का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा, चर्चे में रहा, काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी वगैरह भी हुई थी। नीति आयोग की नौवीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक थी, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री को बुलाया गया था इसमें। इस बार की थीम रखी गई थी दोस्तों विकसित भारत एट 2047, विकसित भारत एट 2047, ठीक है ना। यहाँ पर आपको दिख जाएगी थीम सबसे ऊपर, विकसित भारत एट 2047। तो नीति आयोग की ये बैठक थी गवर्निंग काउंसिल की, 27 जुलाई को ही राष्ट्रपति भवन में। ओके, 2047 तक 30 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर की इकोनॉमी बनने का लक्ष्य रखा गया है और 2047 तक विकसित भारत का विजन भी इसमें तैयार किया जाएगा, किया गया। भारत के पहले अंडरग्राउंड म्यूजियम का उद्घाटन किस मुगल बादशाह के मकबरे में किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का पहला अंडरग्राउंड म्यूजियम या इसे धंसा हुआ म्यूजियम, धंसा हुआ म्यूजियम कहते हैं, धंसा हुआ म्यूजियम या धंसा हुआ संग्रहालय है या छिपा हुआ संग्रहालय है, तो बताइए ये कहाँ उद्घाटन किया गया? तो ये हुमायूं के मकबरे में किया गया है। कहाँ पर? हुमायूं के मकबरे में। देखिए, Sunken museum at Humayun's tomb site in Delhi to be inaugurated on July 29। तो 29 जुलाई को इसका उद्घाटन किया गया। वेयर द एम्परर रेस्ट, ये संग्रहालय की प्रमुख गैलरी है, इसमें कई गैलरियां बनाई, बनाई गई हैं। तो इसका अभी गजेंद्र सिंह शेखावत जी ने उद्घाटन किया है। इसे देश का पहला धंसा संग्रहालय या डूबा हुआ संग्रहालय भी कहते हैं। तो अगर इस नाम से भी आए तो कंफ्यूज मत होना। ओके, नई दिल्ली में स्थित है। अगला, हाल ही में सरकार ने विश्व स्तरीय बुनियादी ढांचे के साथ कितने पीएम मित्र पार्क स्थापित करने की घोषणा की है?
कितने पीएम मित्र पार्क स्थापित किए जाएंगे? तो ये सात की संख्या में सात पीएम मित्र पार्क स्थापित किए जाएंगे। ठीक है, कहाँ स्थापित किए जाएंगे? ये अभी तमिलनाडु में स्थापित करने की बात कही हुई है। ठीक है ना, कहाँ पर? तमिलनाडु में। ये सात आपको यहाँ पर दिख जाएंगे पीएम मित्र पार्क, ये सब के सब कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। ठीक है, त्रिपुर, नामक्कल, करूर, मदुरई, कांचीपुरम, इरोड, इरोड। ओके, तो ये सात दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक आ, की अवधि के लिए काम करेंगे, अगले सात वर्षों के लिए काम करेंगे। चार हज़ार चार सौ पाँच पैंतालीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। पीएम मित्र का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है। पीएम मित्र का फुल फॉर्म होता है प्रधानमंत्री mega integrated textile region and apparel. क्या? Textile region and apparel. Okay, चलिए अगला, विश्व मानव तस्करी निरोधक दिवस कब मनाया गया? बताइए। World anti human trafficking day, जो ह्यूमंस का ट्रैफिकिंग होता है ना, उसको रोकने के लिए, उसकी तस्करी को रोकने के लिए, मानव तस्करी को रोकने के लिए ये शुरू किया गया है दिवस मनाया जाना। कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 30 जुलाई को, और ये यूएनओ के द्वारा मनाया जाता है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। ठीक है ना, world day against anti trafficking, याद रखना इंपॉर्टेंट डे है और 2013 से मनाया जा रहा है। 30 जुलाई को एक और दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय मित्रता दिवस। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मित्रता जैसे दो देशों के बीच में हो सकती है, दो दोस्तों के बीच में होती है, कभी-कभी सीमा हैदर से लोग कर लेते हैं। ठीक है, तो कुल मिलाकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मित्रता जो है करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। अगला, जुलाई 2024 में भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी का नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे बनाया गया है? सिडबी का हेडक्वार्टर बड़ा पूछा जाता है, सिडबी का हेडक्वार्टर बहुत पूछा जाता है, बताइएगा कमेंट करके कहाँ पर है हेडक्वार्टर। इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बन गए हैं? तो इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक अब कौन बन गए हैं, जल्दी बताइए। ये बन गए हैं मनोज मित्तल। कौन बन गए हैं? मनोज मित्तल आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। ये होंगे सिडबी के नए अध्यक्ष और महानिदेशक। सिडबी का हेडक्वार्टर दोस्तों लखनऊ में होता है। कहाँ पर है? लखनऊ में है। सिडबी यानी small industries development bank of India 1990 को स्थापित हुआ था। एस रमन जी की जगह पर अब मनोज मित्तल होंगे। अगला, किस केंद्रीय मंत्री को प्रतिष्ठित लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो प्रतिष्ठित लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी को सम्मानित किया गया है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के मंत्री हैं ये डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी, और इनको अभी सम्मानित किया गया है। ये डायबिटीज देखभाल और डायबिटीज रिसर्च में जो भी योगदान दिए हैं, जो भी समर्पण है इनका, उसके लिए इनको दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों ये पहले जम्मू कश्मीर के व्यक्ति बन गए हैं जो लगातार तीन बार केंद्रीय मंत्री परिषद में जगह अपनी बनाए हुए हैं, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी। ठीक है, इसके अलावा इनको ऑरेशन के लिए स्वर्ण पदक, जमुना देवी ज्ञान पुरस्कार ये भी मिल चुका है। अगला, किस देश में पहली बार 15 से 21 सितंबर तक वैश्विक ओपेरा प्रतियोगिता ओपेरा लिया का आयोजन किया जाएगा? तो ओपेरा लिया का आयोजन दोस्तों होगा भारत में। भारत में पहली बार होने जा रहा है ओपेरा लिया। ओपेरा लिया एक प्रकार का, एक प्रकार का शो होता है, कंसर्ट होता है, एक प्रकार का बहुत ही फेमस एक शो है जो ग्लोबली ये कंपटीशन इसका टाइप का होता है। तो ये भारत में पहली बार होने जा रहा है, ठीक है ना। तो इसमें ऑस्ट्रेलियाई उस्ताद जोहान स्ट्रास द्वितीय और हंगेरियन संगीतकार फेरेंस एरकेल, इनका जो है द विक्ट्रीज बैंक, दोनों के बीच में कंपटीशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। मुंबई में आयोजित होगा 15 से 21 सितंबर को। ओके, अगला, इंग्लिश चैनल को अकेले सफलतापूर्वक सबसे तेज तैर कर पार करने वाली दुनिया के सबसे कम उम्र की महिला पैरा स्विमर कौन बन गई हैं? तो सबसे तेज और सबसे कम उम्र की तैर कर पार करने वाली इंग्लिश चैनल को बन गई हैं जिया रॉय, ठीक है ना। इंग्लिश चैनल कहाँ पर है ये मैं आपको दिखा चुका हूँ कई बार। देखिए आप, आप देखे होंगे कि यूके वाला जो पार्ट है, यूके जो है ये अलग से ही है, ठीक है ना, यूरोप से अलग से ही जुड़ा हुआ है। इधर पूरा ग्रेट ब्रिटेन है, इधर नॉर्दर्न आयरलैंड है और उसके बाद इधर पूरा यूरोप की टेरिटरी है जिसमें फ्रांस है, ठीक है ना, और भी बहुत सारे देश हैं, ठीक है, जर्मनी वगैरह। तो ये बीच में जो समुद्री जो एरिया पड़ता है ना, यही है इंग्लिश चैनल, ठीक है। यूरोप का मैप अगर आपको ध्यान में आ रहा हो, इंग्लिश चैनल, तो इसी इंग्लिश चैनल को तैर करके पार किया है इन्होंने, इंग्लैंड से लेकर के फ्रांस के यहाँ पर तट पर ये आई हुई हैं तैर करके। इनकी उम्र है मात्र 16 वर्ष, 16 वर्ष की उम्र में इन्होंने ये कारनामा किया है। सबसे कम उम्र की बन गई है और सबसे तेज पैरा स्विमर बन गई। ओके, 17 घंटे 25 मिनट में 34 किलोमीटर की दूरी इन्होंने तैरकर पार की हुई है। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 भी ये जीत चुकी हैं। अगला, अच्छा एक और जरूरी बात, देखो जुलाई की ई बुक आ चुकी है और इस बार की ई बुक में ना बहुत ज़्यादा खास पॉइंट्स जोड़े गए हैं, सेक्शन जोड़े गए हैं, जैसे बजट जोड़ा गया है। इसके अलावा जो लोकसभा चुनाव है उसको अच्छे से जोड़ा गया है अलग सेक्शन में, कैबिनेट मंत्री को अलग सेक्शन बनाकर जोड़ा गया है। इसके अलावा आपका ये जो राज्यों का जो स्टैटिक gk होता है ना, सभी राज्यों का, बहुत दिन से आप लोग की डिमांड थी सभी राज्यों वाला पेज दीजिए सर इसमें ई बुक्स में, तो बिल्कुल अब आपको दी जाती है और अपडेटेड सभी राज्यों के स्टैटिक gk के साथ आपको मिलती है इसी ई बुक में। तो ये ई बुक आप ले सकते हो हिंदी और इंग्लिश में। इसके अलावा दोस्तों यूपी जीके आ गया और मैं यूपी जीके की ई बुक को आपको थोड़ा सा डेमो देना चाहता हूँ, आप डेमो देखिएगा। यूपी जीके का जो डेमो है वो देखिए कुछ इस प्रकार से है। ये यूपी जीके की ई बुक है आपके सामने, मैं यहाँ पर शो करा रहा हूँ। देखिए ये इंडेक्स है, कितने चैप्टर्स हैं यूपी जीके में आप ये देख लो। यूपी जीके और Current Affairs में 2022 से लेकर 2024 तक का Current Affairs है पूरा, 2022 से 2024 तक। और एंड में 32 चैप्टर हैं, एंड में कंप्यूटर के भी 250 क्वेश्चन दिए गए हैं।
किस प्रकार से ई बुक है सजाई गई है इसको देख लीजिए, पूरा मैप वाइज है, ठीक है। डिटेल में यूपी से जो रिलेटेड जानकारियां हैं वो सब, वर्तमान सर्वाधिक बार ये सब, मंडल कितने हैं, जनपद उन मंडलों में कैसे कैसे हैं, नगर निगम कौन कौन से हैं, जो भी रिलेटेड है, नगर निगम वगैरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। सीमावर्ती जिले कौन कौन से, सीमावर्ती जिले से रिलेटेड कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे नेपाल से उत्तर प्रदेश कितने जिले लगाते हैं, मध्य प्रदेश कितने जिले लगाते हैं, बिहार से कितने जिले लगाते हैं बॉर्डर, ये सब आपको बताया गया है। इसके अलावा बुंदेलखंड रीजन में यूपी के कितने जिले आते हैं, मध्य प्रदेश के कितने जिले आते हैं, इसके अलावा दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में यूपी के कितने जिले आते हैं, कैसे आते हैं, सब आपको बताया गया। मतलब इतना डिटेल ई बुक ना आपको कहीं मिलेगा ही नहीं। और यहाँ पर देखो संगठन संस्थान उत्तर प्रदेश के, कैबिनेट मंत्री और मध्यकालीन इमारतें, उनके खोजकर्ता मतलब उनके निर्माता और स्थान कहाँ पर है, ये डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब इसके बाद करंट अफेयर देखोगे आ गया, तो करंट अफेयर में पूरा क्वेश्चन, उसके चार ऑप्शन, उसके बाद डिटेल एक्सप्लेनेशन, पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन, तो आपका पीसीएस तक के एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो आप यहाँ पर देख पाओगे पूरा डिटेल में सारी जानकारियां दी गई हैं Uttar Pradesh related special current affair की। तो ये करंट अफेयर चलेगा आपका इधर। उसके बाद इधर देखिए फिर योजनाएं, उत्तर प्रदेश की योजनाएं 2023-24 में कौन कौन सी आई, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहीं से बनते हैं। फिर विविध करंट अफेयर, महोत्सव और मेले से रिलेटेड करंट अफेयर, ठीक है, मतलब पूरा आपको दिया गया है। जनगणना, अब यहाँ से स्टैटिक जीके शुरू हो जाता है, ये भी आपका ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में है। हर एक चैप्टर से राजनीति, प्रशासन, और इसके बाद योजना, परियोजना, हर एक चैप्टर से आपके क्वेश्चंस बीस बीस क्वेश्चन कम से कम दिए गए हैं। तो ये ई बुक है, ई बुक का रिव्यू है जो मैंने आपको थोड़ा सा दिखाया, और ये ई बुक आप प्राप्त कर सकते हो। कहाँ से प्राप्त करोगे तो आपको इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है, seven two three five nine three nine four six seven, ठीक है। इस पर आप व्हाट्सएप करेंगे तो आपको ई बुक क्यू आर कोड पर पहले भेजा जाएगा, क्यू आर कोड पर आप पेमेंट करोगे तो आपको ई बुक दी जाएगी, ठीक है ना। चलिए अगला, हाल ही में किसने पेरिस ओलंपिक 2024 में इंडिया हाउस का उद्घाटन किया है? तो पेरिस ओलंपिक 2024 में इंडिया हाउस का उद्घाटन दोस्तों अभी नीता अंबानी ने किया है। नीता अंबानी ये रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन है और इन्होंने एक पवेलियन का उद्घाटन किया है इस बार के ओलंपिक में। पहली बार हुआ किसी ओलंपिक में भारत के लिए एक स्पेशल पवेलियन का उद्घाटन किया गया है, ठीक है। चलिए अगला, हाल ही में विदेश मंत्री, वैसे ये आईओसी के मेंबर भी हैं नीता अंबानी, हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहां पर भगवान राम की अयोध्या मूर्ति को समर्पित दुनिया का पहला डाक टिकट का अनावरण किया है? तो दोस्तों विदेश मंत्री एस जयशंकर जी अभी लाओस गए थे। लाओस में आसियान की association of South East Asian nation की विदेश मंत्रियों की बैठक थी। तो उस बैठक में इन्होंने भगवान राम को, भगवान राम की अयोध्या मूर्ति को समर्पित एक डाक टिकट जारी किया है। इसमें लाओस का फ्लैग और इंडिया का फ्लैग भी आपको दिख जाएगा। एक साइड में भगवान राम की मूर्ति है, दूसरे साइड में यहाँ पर भगवान बुद्ध की भी मूर्ति मतलब की तस्वीर बनी हुई है। ओके, तो आसियान की ये सत्तावनवीं बैठक थी विदेश मंत्रियों की, ध्यान रखना, 21 से 27 जुलाई तक। अगला, हाल ही में कहां पर हमास के राजनीतिक प्रमुख इस्माइल हानिया की हत्या की गई? तो देखिए हमास का जो राजनीतिक प्रमुख था इस्माइल हानिया, इसकी ईरान में हत्या कर दी गई है और अभी कौन किया है कुछ पता नहीं चला है और सब इस पर लेकर के खूब मजे ले रहे हैं। कभी भारत का नाम आता है, कभी इसराइल का नाम आता है और मतलब मोस्ट प्रोबेबली तो इसराइल ने ही किया है क्योंकि और किसी का कोई मोटो है नहीं। भारत का नाम लेकर फर्जी में ये लोग बोल रहे थे। तो फिलहाल इस्माइल हानिया जो था ये हमास का एक पॉलिटिकल लीडर था और इसकी हत्या की गई है। ये ईरान में गया हुआ था ईरान के राष्ट्रपति मसूद पजेश्कियन के शपथ ग्रहण समारोह में। आपको पता होगा ईरान के राष्ट्रपति जो थे इब्राहिम रईसी, उनकी मृत्यु हो गई थी हेलीकॉप्टर क्रैश में। तो नए राष्ट्रपति अभी चुनाव हुआ था तो फिर मसूद पजेश्कियन बने थे। तो उन्हीं का शपथ ग्रहण समारोह था जहां पर सब गए थे। भारत की तरफ से नितिन गडकरी जी भी गए थे। तो यहाँ से ये लौट करके अपने होटल में गया और पूरा पूरा होटल ही उड़ गया। चलिए अगला, स्वतंत्रता के बाद एक ही ओलंपिक में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी? तो शुरुआत में मैंने आपको बताया मनु भाकर ने दो मेडल जीत लिए हैं, तीसरा भी जीत जाती, तीसरे से चूक गई। और पहला वाला ये तो सिंगल जीता था इन्होंने फीमेल सिंगल में, और दूसरा वाला इन्होंने सरबजोत सिंह के साथ मिल करके मिक्स्ड डबल्स में जीता है। ठीक है, ten metre air pistol event में ब्रॉन्ज। तो अभी तक इंडिया के तीन ब्रॉन्ज आ चुके हैं, दो तो मनु भाकर ने जिताया, एक स्वप्निल ने जिताया है। ठीक है, तो दो ओलंपिक में दो मेडल पीवी सिंधु ने जीता है। इस बार हालांकि पीवी सिंधु बाहर हो चुकी हैं तो अब तो इनसे कोई उम्मीद नहीं है इस बार के लिए, लेकिन दो ओलंपिक में दो मेडल ये पीवी सिंधु जीत चुकी हैं इससे पहले भी। लेकिन एक ही ओलंपिक में दो मेडल पूछा जाए तो मनु भाकर बताना। अगला क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें सत्र में दुनिया के कितने नए विरासत स्थलों को विरासत सूची में शामिल किया गया? शुरुआत में मैंने आपको बताया कि इस बार 24 ऐसे यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट दुनिया भर से शामिल किए गए। इनमें से एक भारत में, भारत का भी एक साइट शामिल किया गया है जो भारत का तैंतालीसवां है। भारत का तैंतालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। कौन सा है? असम का चराईदेव मैदान। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है वो। तो टोटल इस बार चूंकि भारत ने मेजबानी की थी तो इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भारत में इस बार मेजबानी हुई यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की और 24 ऐसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट शामिल किए गए हैं। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, याद रखना 21 से 31 जुलाई तक नई दिल्ली में हुआ ये यूनेस्को विश्व धरोहर समिति। अगला, सैंडो सोने और चांदी की खदानों को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया, ये किस देश में है? तो सैंडो सोने और चांदी की खदानें बहुत ही फेमस हुआ करती थी, जापान में ये रहा करती थी। जापान में बारहवीं सदी से बारहवीं सदी से ये खदानें काम कर रही थी और 1945 तक काम की, द्वितीय विश्व युद्ध तक। जापान में जब द्वितीय विश्व युद्ध जापान हारा उसके बाद से ये खदानें भी बंद कर दी गई।
जापान की सैंडो माइंस जो हैं ये अब आज के टाइम पर तो म्यूजियम के रूप में काम कर रही हैं, तो इसको यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में इस बार शामिल किया गया है। ठीक है, पूछा जाएगा सैंडो सोने की, प्रसिद्ध सैंडो सोने और चांदी की, चांदी की खदानें कहाँ पर स्थित है, तो आप बताना जापान में। ठीक है, इसके अलावा चीन का बीजिंग सेंट्रल एक्सिस, इसको भी इस बार शामिल किया गया है, इसको भी याद रखिएगा। टोटल 24 शामिल किए गए हैं, लेकिन 24 तो आपको याद नहीं करना है, कुछ कुछ जो प्रमुख है उन्हीं को याद करना है। अगला, मिली हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा एल्युमिनियम उत्पादक कौन बन गया? तो दुनिया का सबसे बड़ा एल्युमिनियम उत्पादक चाइना बना हुआ है, दूसरे पर भारत है, सेकंड पोजीशन पर भारत है, सेकंड लार्जेस्ट प्रोडक्शन, प्रोडक्शन करता है भारत एल्युमिनियम का, इस्पात का। ठीक है, हिंदी में एल्युमिनियम को कहते हैं इस्पात। ठीक है, तो कभी-कभी हिंदी में पूछ लेगा तो कंफ्यूज हो जाते हो। तो सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक है चाइना, दूसरे पर है भारत। अभी एक रिपोर्ट आई जिसमें बताया गया 2024-25 की पहली तिमाही में 1.2% की वृद्धि के साथ भारत 10.43 लाख टन का प्रोडक्शन किया है एल्युमिनियम का। ओके, और यहीं लौह अयस्क और चूने की, चूना पत्थर की भी बारे में बताया गया। इसमें बताया गया कि भारत में लौह अयस्क का उत्पादन 79 एमएमटी हुआ, चूना पत्थर का 116 एमएमटी हुआ। अगला, हाल ही में कश्मीर शहर वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी सर्टिफिकेट पाने वाला भारत का कौन सा शहर बना? तो जम्मू कश्मीर के कश्मीर शहर को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का सर्टिफिकेट मिला है और ये वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का सर्टिफिकेशन पाने वाला बन गया है भारत का चौथा शहर। इससे पहले 3 शहर को मिल चुका है और अब जम्मू कश्मीर के कश्मीर शहर को मिला हुआ है। ठीक है ना, तो अब देखिए जो बाकी के 3 शहर हैं इनको भी ध्यान रखना। राजस्थान के जयपुर को मिल चुका है, तमिलनाडु के मामल्लपुरम को और कर्नाटक के मैसूर को, ये 3 पहले पाए थे और एक अब जम्मू कश्मीर के कश्मीर शहर को मिला। दूसरा, दूसरी बात याद रखना, अगर पूछा जाएगा किस कैटेगरी में मिला है तो देखिए जयपुर, मामल्लपुरम और इस बार के जो कश्मीर है, इन तीनों को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का टैग मिला है शिल्प के लिए। और जो मामल्लपुरम है इसको वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का शहर का टैग मिला है पत्थर शिल्प के लिए, पत्थरों पर नक्काशी के लिए। ठीक है, चलिए अगला, अगस्त 2024 को चिकित्सा सेवा सेना की पहली महिला महानिदेशक कौन बन गई हैं? तो ये बन गई हैं दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल साधना सक्सेना नायर। ये भारतीय सेना में पहली चिकित्सा सेवा की पहली महिला महानिदेशक हैं। ठीक है, तो इनकी 3 पीढ़ियां जो हैं इनके परिवार में सेना को सर्व कर रही हैं और ये भी वहाँ पर 1985 से सेना में, अ, सेवाएं दे रही हैं, मेडिकल कोर में नियुक्त हुई थी। तो अब ये महिला महानिदेशक पर पहुंच गई हैं चिकित्सा सेवा की कैटेगरी में। ओके, अगला, हाल ही में किस राज्य में गोयम बिना मूल्य विज एवजन योजना का शुभारंभ किया गया? तो गोयम बिना मूल्य विज एवजन योजना, इसका शुभारंभ किया गया दोस्तों गोवा में। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जी ने इसका अभी हाल ही में शुभारंभ किया है। और इस योजना के तहत गोवा में क्या होगा, गोवा में जो रूफ टॉप सोलर पैनल होते हैं उनको बढ़ावा दिया जाएगा, उनको लगाने की कोशिश की जाएगी, सरकार उसमें मदद करेगी। जो नागरिक लगवाना चाहते हैं तो उसमें सरकार सब्सिडी देगी। ये प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत है, ठीक है ना, उसी के तर्ज पर है। तो पाँच किलोवाट तक की छत स्थापना के लिए शेष लागत जो है ये यानी कि सब्सिडी सरकार देगी, गोवा सरकार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कृषि अर्थशास्त्रियों के बत्तीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो देखिए अभी कृषि अर्थशास्त्रियों का बत्तीसवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ नई दिल्ली में, नई दिल्ली में हुआ। बत्तीसवां संस्करण था, इसे याद रखना है, international conference of agriculture economics. तो दो से सात अगस्त के बीच में ये आयोजित किया गया। हर तीन साल में यह आयोजित किया जाता है। इस बार की थीम है transition toward sustainable agri food system. अगला, एक अगस्त 2024 को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया गया? तो एक अगस्त को देखो वर्ल्ड वाइड वेब दिवस मनाया जाता है, डब्ल्यू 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 डे, और राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस मनाया जाता है। तो उपरोक्त दोनों सही होगा। साथ ही साथ फेफड़े का कैंसर दिवस भी मनाया जाता है, फेफड़े का कैंसर दिवस भी मनाया जाता है, ठीक है ना, दिवस ये भी एक अगस्त को ही होता है, तो ये भी आप रिवाइज करके रखोगे। वर्ल्ड वाइड वेब जो है इसकी स्थापना हुई थी, इसकी शुरुआत हुई थी, इसलिए ये मनाया जाता है। टिम बर्नर्स ली ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है ना, कब? उन्नीस सौ नवासी में। और पर्वतारोहण तो पर्वतारोहियों के लिए मनाया जाता है। अगला, यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए डब्ल्यू ई एफ की वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की इस हफ्ते आई यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक की रिपोर्ट, और इसमें भारत को रखा गया किस स्थान पर? उनतालीसवें स्थान पर। भारत जो है उनतालीसवें स्थान पर रहा ट्रेवल एंड टूरिज्म डेवलपमेंट में। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसको जारी करता है, याद रखना। इसमें टॉप पर रहा अमेरिका, सेकंड पर स्पेन, थर्ड पर जापान रहा। भारत का स्कोर 4.25। अगला, एक अगस्त को भारत और किस देश के बीच नौ समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए? तो देखिए अभी भारत और, भारत और वियतनाम के बीच में नौ समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए, क्योंकि वियतनाम के जो प्रधानमंत्री हैं फाम मिन चिन्ह, ये आए थे भारत के दौरे पर और इनसे पीएम मोदी की बैठक हुई, वार्ता हुई। साथ ही साथ में भारत ने 300 मिलियन डॉलर, ध्यान रखना 300 मिलियन डॉलर जो है ये लाइन ऑफ क्रेडिट भी दिया है वियतनाम को, ठीक है ना। लाइन ऑफ क्रेडिट मैंने आपको समझाया था डेली करंट अफेयर में, तो लाइन ऑफ क्रेडिट जो है ये दिया गया है वियतनाम को। साथ ही साथ नौ समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं, जिसमें custom, agriculture, law, radio, television, broadcasting, culture, tourism, इन सब में ये समझौते हैं। पंद्रह बिलियन यूएस डॉलर का हम लोग ट्रेड करते हैं भारत और वियतनाम मिलकर।
अगला, हाल ही में चर्चित पुस्तक call call of the Gir, इसके लेखक कौन है? चर्चित पुस्तक है कॉल ऑफ द गिर, इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है दोस्तों राज्यसभा के सांसद परिमल नाथवानी ने। द कॉल ऑफ गिर जो है ये गिर नेशनल पार्क में स्थित एशियाई जो शेर होते हैं उनके ऊपर लिखी गई पुस्तक है और इस पुस्तक की पहली प्रति इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को भेंट की। गिर नेशनल पार्क के ऊपर ये एक और पुस्तक लिख चुके हैं इससे पहले 2017 में, गिर लायंस प्राइड ऑफ गुजरात, ये इनकी दूसरी पुस्तक है call of the Gir. Clear? तो ये थे टॉप थर्टी क्वेश्चन इस हफ्ते से, ठीक है। ये प्रमुख दिवस हैं इस हफ्ते के, ये टॉप थर्टी क्वेश्चंस थे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्रमुख नियुक्तियां आप लोग रिवाइज कर लो। मनोज मित्तल जी को सिडबी का अध्यक्ष प्रबंध निदेशक बनाया गया। केवी सुब्रमण्यम फेडरल बैंक के एमडी सीईओ हैं। अरुण कुमार बंसल पेटीएम पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ हैं। रजत शर्मा एनबीडीए के अध्यक्ष हैं। धीरेन्द्र ओझा पीआईबी के महानिदेशक। रवि अग्रवाल सीबीडीटी के अध्यक्ष। विक्रम मिस्री नए विदेश सचिव। मार्क रूटे नए नाटो के महासचिव। इसके अलावा प्रमुख ऐप और पोर्टल आपके सामने है। पहली महिला यहाँ पर आपके सामने है, इनको भी ध्यान रखना। और प्रमुख निधन ये है। ये सब चीज़ें कंटेंट मैं आपको पीडीएफ में दे दूंगा, तो आप लोग वहां से पढ़ाई कर सकते हो। और आपको अगर ई बुक वगैरह लेनी है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए। साइंस की बुक आ गई है, जुलाई की बुक आ गई है, सिक्स मंथ की ई बुक आ गई है, यूपी स्पेशल जीके की ई बुक आ गई है। तो इन सबको आप लेना चाहते हो तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल हैं। और अपना स्कोर कमेंट करके जरूर बता देना। सभी लोग स्कोर कमेंट करके बताओ फटाफट से। Thank you so much.